हेलो स्टूडेंट्स, आपका अपने Tutor Talk चैनल में स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे cell के बारे में, जो क्लास नाइन्थ में the fundamental unit of life का टॉपिक है। Cell cell क्या होता है? Cell एक तरह से हमारी बॉडी का, ह्यूमन बॉडी का, या कह सकते हो प्लांट का बेसिक यूनिट होता है, सबसे स्मॉलेस्ट लिविंग यूनिट होता है। अगर हम cell को देखें तो cell के अंदर भी डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन होते हैं उसके अपने भी, लेकिन इस वीडियो में हम सबसे पहले cell की इंट्रोडक्शन समझेंगे। नेक्स्ट वीडियो में इसके डिफरेंट ऑर्गन को हम एक्सप्लेन करेंगे। जो cell वर्ड है वो कहाँ से बना? Cell is a Latin word for a little room, एक छोटा कमरा, जो लेटिन भाषा में जिसे कहा जाता है स्मॉल रूम, वहाँ से ये वर्ड लिया गया है। और cell is the basic structural and functional unit of life, ये इसकी आप डेफिनेशन लिख सकते हो। जो cell होता है basic structure and functional unit of life होता है, और ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो सभी किससे बने होते हैं? Are composed one और मोर cell. कुछ जैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं बहुत छोटे कुछ ऐसे होते हैं कि जो केवल एक cell से बने होते हैं, या फिर more than one cell, million billion तक काउंटिंग इसकी जा सकती है। अब cell कैसे हमारी बॉडी का पार्ट है उसको भी डिस्कस करते हैं। जैसे एक ही तरह के cell जब एक ही तरह के cell जब ग्रुप में होते हैं सेम फंक्शन परफॉर्म करने वाले, तो उसे हम टिश्यू कहते हैं। और जो अलग-अलग टिश्यू और वैसे ही टिश्यू मिलने के बाद जब किसी ग्रुप में इकट्ठे होते हैं तो क्या ऑर्गन बनते हैं। Cell सेम फंक्शन वाले टिश्यू और वही टिश्यू जब सेम फंक्शन वाले इकट्ठे होते हैं तो ऑर्गन बनता है, और उसी ऑर्गन डिफरेंट डिफरेंट जब ऑर्गन इकट्ठे होते हैं तो क्या होता है? ऑर्गन सिस्टम, जिससे कि बॉडी या प्लांट्स वगैरह या ह्यूमन बॉडी का निर्माण होता है। और जो the branch of biology which deal with the study of cell called cytology. Biology की वो वाली ब्रांच जो कि cell की स्टडी को करती है उसे साइटोलॉजी कहा जाता है। और cell की जो सबसे पहले डिस्कवरी रॉबर्ट हुक ने की है, रॉबर्ट हुक ने की थी, इसे उन्हें फादर ऑफ साइटोलॉजी भी कहते हैं रॉबर्ट हुक को। 1665 में जब रॉबर्ट हुक ने अपने द्वारा बनाए हुए माइक्रोस्कोप से बार्क ऑफ टी को ऑब्जर्व किया तो उन्हें, उन्हें उसमें से एक ऐसा स्ट्रक्चर दिखाई दिया जो कि मधुमक्खी के छत्ते की तरह दिखाई देता था और उसमें स्मॉल स्मॉल कंपार्टमेंट थे एक जैसे दिखने वाले, जिसे उन्होंने cell का नाम दिया गया बाद में। और उन्होंने जो cell देखा था वो एक तरह का डेड cell था। उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट ने इसमें अपना योगदान दिया। अब हम cell के वेरिएशन की बात करें तो उसे नंबर्स के अकॉर्डिंग, शेप के अकॉर्डिंग और साइज के अकॉर्डिंग डिफ्रेंशिएट किया जा सकता है। सबसे पहले नंबर की बात करते हैं। तो नंबर ऑफ cell की अगर बात करें तो उसे हम मल्टी सेलुलर, unicellular two parts में इसको क्लासीफाई करते हैं। जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म नेम से क्लियर है, मल्टी, मल्टी मतलब ज़्यादा, एक से ज़्यादा, सेलुलर मतलब cell. वो वाले ऑर्गेनिज्म, वो वाले जीव प्लांट हो सकते हैं या एनिमल हो सकते हैं लिविंग, जो कि एक से ज़्यादा cell से बने होते हैं, उन्हें मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म कहते हैं। Organism made from more than one cell, एक cell से ज़्यादा। तो यूनिसेलुलर में वो वाले ऑर्गेनिज्म आते हैं जो ओनली वन cell जिनमें होता है, और इनको हम आंखों से नहीं, मोस्टली ये माइक्रोस्कोप से ही दिखाई देते हैं, जैसे अमीबा, पैरामीशियम, ये सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म होते हैं। अब हम बात करते हैं शेप की। अगर cell की शेप देखें तो जैसे न्यूरॉन cell, ये आपको थोड़ा सा लॉन्ग दिखाई दे रहा है, ये फैट cell, ये स्पर्म cell, जो इसी तरह से जो किडनी cell या अलग अलग ब्लड cell जो होती हैं, सबकी शेप डिफरेंट डिफरेंट होती है। इस तरह से हम कह सकते हैं डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म करने वाले cell की शेप भी अलग अलग होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं साइज ऑफ cell के बारे में। अगर साइज ऑफ cell की बात करें तो cell का जो साइज होता है उसे माइक्रोमीटर में मोस्टली मेजर किया जाता है और ये बहुत ज़्यादा छोटा होता है। अगर हम अपने हेयर की बात करें, बाल, तो हेयर का जो विड्थ होती है वो क्या होती है, टेन माइक्रोन, मतलब टेन माइक्रोमीटर होती है। जबकि एक बैक्टीरिया cell की बात करें तो वो, वो zero point one to zero point five micron तक उसकी, उसका साइज होता है, जो कि बहुत ज़्यादा छोटा होता है, जिसे कि माइक्रोस्कोप से ही देखा जा सकता है। लेकिन अगर लार्जेस्ट cell की बात करें तो जो लार्जेस्ट cell होता है वह ओस्ट्रिच का एग, जो ओस्ट्रिच होता है उसका जो एग होता है वह एक कंप्लीट cell होता है, यानी कि एक सिंगल cell होता है। और इसकी जो हाइट विड्थ की बात करें तो ये 170 mm से 130, 170 mm बाई 130 mm, यानी कि 170 mm के नियर अबाउट इसकी हाइट और 130 mm के नियर अबाउट इसकी ब्रेथ चौड़ाई होती है। और नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे cell के डिफरेंट ऑर्गेनल्स को डिस्कस करेंगे कि इसमें कौन-कौन से ऑर्गेनल होते हैं, उनके क्या-क्या फंक्शन होते हैं। Thanks for watching.